वेल्कम टू यॉर चैनल हिट्समाइद्स मैं हूँ इतरन्द सिंह राजपरीत और लेके आया हूँ आपके लिए एक्सेसाइज एक पॉइंट बाट कुर्शन निम्पर नाहिन तो बिना आप समय की वेस्ट किये कुर्शन करते हैं शुरू एक पॉइंट वन इन ट्राइंगल इबी-सी इक ट्राइंगल एबी-सी है जिसमें राइट एंगल बना हुआ वी पर तो पैसे डाइगां बने देते इसका एक यह है एक right angle triangle और यहाँ है angle B A और C आप कहीं पर भी दे सकते हैं 10 A की value आपको इसमें दे रखी है 10 A 1 upon root 3 तो students 10 A आपको पता है इससे पाकिस्तान भोकम पिडित से P upon B होता है equals to 1 upon root 3 यानि कि A के response में बात करिये जाए अगर A के response में अगर आप आप करते हो तो आपका जो बन जाता है इसमें P वो आपका P बन गया यह वाला यानि कि इसको आप लिख सकते हो A C sorry B C B C upon base और base हो गया आपका A B तो वही कुष्णस है लेट सबसे पहले में आपको बन गया था कि तीनों चीज को आप verify कर दो तीनों चीजों की value निखागो तो यह इसी का यूज करेंगे यह होगी आपके पास में लेटर पी बरवर होगी आपके पास में एक्स इसको मानते है अपने उपर वाले को एंड बी इक्वेस्टो होगी आपका रूट थ्री एक्स तो यह राग का एक्स यह कैसकते है आप वन यह आपका वन है यह आपका रूट थ्री है तो देन ह स्क्राइब निकलेंगे इक्वेस्टो था पी स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर तो ह्स्क्राइब रूट थ्री एक्सका वल स्क्वेर तो यह हो गया एक्स स्क्वेर प्लस रूट तरी का 3 एक्स स्क्वेर टोटल हो गया इसका 4 एक्स स्क्वेर तो स्क्वेर रटेगा तो रूट लग जाएगा तो आपको एच में जाएगा यहां से है अएच गैलुरे यहां कि कि है आ आगे हैं आके पास में है इसे फिक को कुश्षन फर्स फर्स करने के लिए कडर को साउं इनिक का लगा ना पारऊवसे 및 फिर्स करें एपनी कि निकाल देख हुआ है तो नाउ ने देगा है तो सलाए इसके रोगी इंपर है भी फ स्थय दो इसके रास्ते हैं अपको यह plण और इसके response में H मिलेगा आपको 2 इसी पकार से sin C भी निकाल देते हैं एक प्लब तो sin C P upon H तो C के response भी रहा C इसके response में P भी जाएगा इसके सामने वाला root 3 और H, H भी रहाएगा 2 and cos A cos होता है B upon H तो A के response में B हो गया root 3 H भी 2 और cos C की बात करोगी तो इसके response में B upon H इसके response में B होता हैगा 1 और H भी आपका 2 तो first question first है इसकी value निकालनी है sin A cos C plus cos A sin C sin A की value sin A है आपके पास 1 upon 2 cos C है आपके पास 1 upon 2 cos A है आपके पास root 3 upon 2 sin C है आपके पास root 3 upon 2 तो 1 multiply 1 upon 4 plus root 3 को root 3 से multiply गया 3 2 को 2 से किया 4 lc m लोगे आपके आपके पास root 3 upon 4 अपके पास root 3 upon 4 एकोस टो 1 यह तो हो गया 1 c इसी पकार से इसी है इसी है इसी है पकार से से के हैं हो अपके है cos a cos c minus sin a sin c cos a की वेलिए root 3 upon 2 cos c 1 upon 2 sin a 1 upon 2 sin c root 3 upon 2 multiply करोगे root 3 upon 4 minus root 3 upon 4 तो answer आजाएगा इसका student 0 तो यह हो गया 9 का 1st और 2nd तो easily pause करके इसको root कर सकते हो question number 10 triangle PQR के अंदर right angle आपको दे रखा है क्यों यह इस पर गागड आएगा is right angle-tangle यह पर है Q और P और R आप कहीं पर भी दे सकते हो इसमें आपको यह देर्खा है क्यों P R प्लस Q R P R प्लस Q R आपको देर्खा है 25 cm वार P Q देर्खा है 5 cm determine करना है sin p cos p 10p तो यह सब बात की बात होगी है p q है 5 न यह दे रखा है न यह दे रखा है लेगिन इन दोनों का total दे रखा है तो क्या है किसी एकको x माल ले जाए let या तो pr को या qr को let pr equals to x अगर यह एक्स हो गया देन पी आर प्लस पी क्यू क्या था 25 था तो पी आर की जगा आगया एक्स प्लस पी क्यू इक्वस टो 25 तो पी क्यू जो है वो आपका बन गया 25 माइनस एक्स तो यह आगी आपका 25 माइनस एक्स तीनों के तीनों साइड आपके पास आगई ओके शुनेंट्स एंगल पी के लिए बात कर रहा है सबसे पहले तो एक्स की फेली निकाल देते हैं इजी लिक तो पीक्ष इस पाट पर रट आपक यह 투 स्क्षवे में एक्सेंच्टरहिच हो इसे स्क्षए में इस विए पर सओनें एक्सेंट्स थे निक्स में एक्सम पीच्टरहिं एक्सकर मोग थे सुनीट्स में ठ्यूखे लिए है जैने कि x-square P-square This is इसके साहने वाला P या आपका P हो गया 25-x-square plus b-square तो ये बज़की आपका b-square इस questions पे आप important जरूर लगाते हैं questions नाता है, x square equals to a minus b का होली square, a square minus 2ab plus b square, और यह इस तो गोलते है, x square equals to 25 का होली square जाएगा, 6 to 5 minus 50, x plus x square plus 25, x square से x square जाए, cancel, या 0, 625 minus 50, x plus 25, इन दोनों गोजाएगा, प्लस या जाएगा इदर, 50 x equals to a, और इदर प्लस, 650, 0 से 0, cancel, तो यह बन गी आपके, यापके, 5 x equals to 65, तो x is equal to 13, जैसे h 13 होगा, therefore, h बन गया आपका, x यानिकी 13 cm, p बन गया आपका, इसके सामने वाला p, 25 minus x, यानिकी 25 minus 13, 12 cm, और b जो है, वापके है, यह 5 cm, साइन पी, तो साइन होता है, p upon h, p 12 upon h 13, और कॉस्त पी, कॉस्त पी होता है, है, b upon h, b है, यहाँ पर 5, h है 13, और कॉस्त पी होता है, आपका, p upon b, means, p है 12, और b है 5, this is your answer, और कॉस्यन नमर 10 is complete, कॉस्त पास रके, इस दान्स नोट कीजिया,